सरकारी स्कूलों में क्लास के दौरान बच्चों को पढ़ाने के बजाय टेबल कुर्सी पर पैर पसारे सोते हुए शिक्षकों के वीडियो तो आपने कई देखे होंगे, लेकिन आज हम आपको एक ऐसे टीचर की तस्वीरें दिखा रहे हैं जिसे देखकर आपका दिल खुश हो जाएगा और तारीफ किए बिना खुद को रोक नहीं पाएंगे। दरअसल जिस शिक्षक की हम बात कर रहे हैं उनका नाम है मुकेश बिजगवनिया। मध्य प्रदेश के खरगोन जिले की ग्राम रायबीड़पुरा में बतौर प्राथमिक शिक्षक पदस्थ हैं। दोनों पैरों से विकलांग ये टीचर एक एक बच्चे के पास जाकर सवालों के जवाब हल कराते हैं, जबकि अधिकांश स्कूलों में देखा जाता है कि टीचर अपनी कुर्सी पर बैठे हैं और बच्चों को पढ़ा रहे हैं, लेकिन ये टीचर थोड़े अलग हैं। उनकी क्लास में करीब 45 बच्चे हैं और हर एक बच्चे को तब तक समझाते रहते हैं जब तक उसे सवालों के जवाब ना आ जाए। बच्चों को पढ़ाने के उनके इस तरीके की वजह से हमेशा उनकी क्लास में बच्चों की संख्या बनी रहती है और रुचि लेकर पढ़ते भी हैं और सीखते भी हैं। Local18 से बातचीत में शिक्षक मुकेश बताते हैं कि 4 साल पहले वे यहाँ पदस्थ हुए थे। उनका मानना है कि सरकारी स्कूलों में गरीब तबके के लोगों के बच्चे पढ़ने आते हैं। शिक्षा अच्छी मिलेगी तो आगे चलकर यही बच्चे देश का नाम रोशन करेंगे। वे बताते हैं कि बच्चों के बीच ज़मीन पर बैठकर पढ़ाने से बच्चों को अपनत्व का महसूस होता है और जल्दी सीखते हैं। वह स्कूल में हिंदी, अंग्रेजी और गणित 3 विषय पढ़ाते हैं। तीनों ही विषय में बच्चे इतने दक्ष हैं कि एक बार पढ़ाया हुआ उन्हें साल भर याद हो जाता है। यही वजह है कि स्कूल में परिणाम भी बेहतर होते हैं। उनका कहना है कि स्कूल टाइम में वे पूरी तरह बच्चों को समर्पित होकर पढ़ाते हैं और इसीलिए बच्चे उनकी क्लास में मन लगाकर बैठते हैं।
नाम है सर आपका?
मेरा नाम है मुकेश बिजगौनिया, प्राथमिक शिक्षक, शासकीय एकीकृत कन्या माध्यमिक विद्यालय रायबीड़पुरा में मैं पदस्थ हूँ। कि मैं जब यहाँ से 10 बजे से 5 बजे तक आ जाता हूँ तो बच्चों के लिए पूरी तरह समर्पित हो जाता हूँ मैं, क्योंकि मेरा जो कर्तव्य है उसको मैं पूरी तरह से ईमानदारी से निभाता हूँ और वो समय मैं अपने स्कूल में बच्चों को देता हूँ पूरी अच्छी तरह से।
तो मतलब सर परिणाम क्या नजर आते हैं? बच्चे एक बार में समझ जाते हैं?
परिणाम कुछ बच्चे एक बार में समझ जाते हैं, कुछ बच्चे दो बार में, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनको बार बार समझाना पड़ता है। जितने अपनी मेहनत रहेगी, जितना अपना प्रयास रहेगा, उतने बच्चे सीखेंगे।
क्या चीज़ें पढ़ाते हैं बच्चों को?
मैं बच्चों को पढ़ाता हूँ हिंदी, गणित और अंग्रेजी। ये मेरे पास 3 क्लास है, तो मैं ये पढ़ाता हूँ बच्चों को हिंदी, गणित, अंग्रेजी।
कितने सालों से यहाँ पर?
मैं यहाँ से मेरे को 4 साल हो गए और ये 5वां साल चल रहा है सर।
रिजल्ट कैसे रहते हैं परीक्षा के?
रिजल्ट बहुत अच्छे रहते सर यहाँ, क्योंकि जैसे सर मेहनत के पीछे है सर। हम 2 सर है प्राइमरी में, तो आगे हालांकि अभी एकीकृत हो गई है, तो सब एक है, 1 से 8 तक, तो हम मेहनत करते हैं, पढ़ाते हैं सर, तो बच्चों को रिजल्ट, बच्चों का रिजल्ट बिल्कुल मिलता है सर। एक लिखो, एक।
ये कितने रुपए वापस दिए उसको? दस। ये तो यहाँ क्या लिखना है उत्तर में अपन को कि उसको दस रुपए वापस दिए। कितने रुपए वापस दिए? दस। वेरी गुड। अब देखो वस्तु का मूल्य कितना है?
Deepak Pandey, Local18, Khargone.